दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे पहली खबर, बिहार में गलत तरीके से गाड़ी चलाने पर रद्द हो रहा है ड्राइविंग लाइसेंस, परिवहन विभाग ने शुरू की सख्त कार्रवाई। जी हां, बिहार परिवहन विभाग अब लापरवाह वाहन चालकों पर सख्त कार्रवाई कर रहा है। बिहार में वाहन चालकों की मनमानी अब उन्हें महंगी पड़ रही है। सड़क सुरक्षा के नियमों को अनदेखी करने पर परिवहन विभाग ने वाहन चालक के ड्राइविंग लाइसेंस को रद्द करना शुरू कर दिया है। इस साल के तीन महीने में ही विभाग ने दो सौ पंद्रह चालकों का ड्राइविंग लाइसेंस रद्द करने की प्रक्रिया में है। आपको बता दें कि बिहार में परिवहन विभाग ने अब दंड का तरीका सख्त कर दिया है। पहले केवल जुर्माना वसूलने वाला परिवहन विभाग अब हेलमेट और गाड़ी के कागजात को ही नहीं बल्कि सड़क सुरक्षा के नियमों को लेकर भी सख्त है। सड़क नियमों को तोड़ने वाले गाड़ी चालक के ड्राइविंग लाइसेंस को रद्द करने के अनुशंसा ट्रैफिक व्यवस्था संभाल रहे पुलिसकर्मी कर रहे हैं। सामान्य तौर पर जांच के अलावा दुर्घटना होने के दौरान भी अब लापरवाह चालक के ड्राइविंग लाइसेंस रद्द किए जा रहे हैं। अगली बड़ी खबर, चिराग को लगा बड़ा झटका, एलजेपी के पांच सांसदों ने छोड़ा साथ, स्पीकर को लिखा पत्र, पशुपति पारस को चुना गया नेता। जी हां, लोक जनशक्ति पार्टी के अध्यक्ष चिराग पासवान के लिए इन दिनों कुछ भी अच्छा नहीं चल रहा है। विधानसभा चुनाव में पार्टी को महज एक विधानसभा सीट पर जीत मिली है। पार्टी के इकलौते विधायक राजकुमार सिंह ने पिछले दिनों एलजेपी छोड़कर जदयू का दामन थाम लिया था और अब पार्टी के पांच सांसदों ने भी चिराग का साथ छोड़ दिया है। बिहार की सियासत से जो बड़ी खबर सामने आई है उसके मुताबिक चिराग पासवान को अब तक का यह सबसे बड़ा सियासी झटका लगा है। चिराग पासवान के चाचा पशुपति पारस के नेतृत्व में पार्टी के पांच सांसदों ने चिराग पासवान के खिलाफ बगावत कर दी है। चाचा पशुपति पारस के अलावा चिराग के चचेरे भाई प्रिंस राज, सांसद महबूब अली कैसर, चंदन सिंह, वीणा देवी ने पाला बदल लिया है। इन सभी ने लोकसभा अध्यक्ष को एक पत्र लिखा जिसमें चिराग पासवान की बजाय पशुपति पारस को नेता चुनते हुए जानकारी दी गई है। वहीं आपको बता दें कि दूसरी तरफ यह भी जानकारी आई है कि लोजपा में तख्तापलट को लोकसभा अध्यक्ष की मंजूरी मिल गई है। पशुपति पारस को संसदीय दल का नेता बनाने की अधिसूचना भी निकल गई है। अगली बड़ी खबर, टूट के बाद चिराग पासवान को लालू यादव की पार्टी ने दिया बड़ा ऑफर। जी हां, लोजपा में टूट के बाद लालू यादव की पार्टी राष्ट्रीय जनता दल ने चिराग पासवान को बड़ा ऑफर दिया है। लालू की पार्टी ने कहा कि चिराग पासवान हमारे साथ आ जाए और एनडीए के छल और प्रपंच का सही तरीके से जवाब दे। राजद ने आगे कहा कि चिराग पासवान और तेजस्वी यादव के साथ आ जाने से बिहार के राजनीतिक दशा और दिशा बदल जाएगी। एक निजी टीवी चैनल से बात करते हुए राजद के विधायक भाई वीरेंद्र ने कहा कि चिराग पासवान हमारे नेता तेजस्वी के साथ आ जाए और बिहार की जनता के लिए काम करे।
उन्होंने आगे कहा कि चिराग पासवान दिल्ली की राजनीति करें और तेजस्वी बिहार देखेंगे। अगली बड़ी खबर, बिहार के इन सात जिलों में पेट्रोल की कीमत सौ रुपये प्रति लीटर के पार। जी हां, देश भर में पेट्रोल और डीजल की कीमतों में लगातार हो रहे इजाफे से हाहाकार मचा हुआ है। कई शहरों में पेट्रोल और डीजल दोनों की कीमतें सौ रुपये प्रति लीटर के पार चली गई है। इसी बीच बिहार के सात जिलों में भी पेट्रोल सौ रुपये प्रति लीटर से अधिक में मिला है। राज्य के अररिया, भागलपुर, जमुई, कैमूर, किशनगंज, मुंगेर और पश्चिमी चंपारण जिले में सोमवार को पेट्रोल सौ रुपये प्रति लीटर से ज़्यादा में बिका। इसके अलावा 24 अन्य जिलों में पेट्रोल निन्यानवे रुपये से ज़्यादा और सात अन्य जिलों में पेट्रोल अंठानवे रुपये प्रति लीटर से अधिक बिका है। अगली बड़ी खबर, बिहार में हेल्थ सब सेंटर और पीएचसी होंगे आयुष्मान भारत स्वास्थ्य कल्याण केंद्र। मंगल पांडे ने केंद्र के फैसले पर कही ये बात। जी हां, स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे ने उप स्वास्थ्य केंद्र और प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र को आयुष्मान भारत स्वास्थ्य एवं कल्याण केंद्र में परिवर्तित करने और ब्लैक फंगस की दवा को कर मुक्त करने पर केंद्र सरकार का स्वागत किया है। उन्होंने इसके लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन व जीएसटी काउंसिल का आभार जताया है। श्री पांडे ने कहा कि केंद्र सरकार ने दिसंबर 2022 तक देश के एक लाख पचास हजार उप स्वास्थ्य केंद्र और प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्रों को आयुष्मान भारत स्वास्थ्य एवं कल्याण केंद्र में परिवर्तित करने का निर्णय लिया है। यह सुदूर ग्रामीण क्षेत्रों के लोगों के लिए न सिर्फ लाभदायी होगा बल्कि संबंधित केंद्रों पर आयुष्मान भारत योजना का भी शत प्रतिशत लाभ मिलेगा। अगली बड़ी खबर, एम्स पटना साहिब और बिहटा रूट पर भी दौड़ेगी इलेक्ट्रिक बसें, शुरू हुआ ट्रायल। जी हां, बांकीपुर एम्स, बांकीपुर पटना साहिब और बांकीपुर बिहटा रूट पर भी इलेक्ट्रिक बसें दौड़ेगी। इसके लिए सोमवार से ट्रायल शुरू हो गया है। ट्रायल में इस बात पर विशेष ध्यान दिया जाएगा कि रास्ते में ऊंचा स्पीड ब्रेकर जैसा कोई अवरोधक तो नहीं है या सड़क पर ऐसे गड्ढे तो नहीं है जिससे गुजरने पर गाड़ी को अधिक उछलने की नौबत आए। इलेक्ट्रिक बस में बैटरी, मोटर समेत इंजन के सभी प्रमुख पार्ट नीचे की ओर होने के कारण इसके प्रति अधिक सतर्कता बरती जाती है। आपको बता दें कि ट्रायल पूरा हो जाने पर और उसके सफल रहने पर शुक्रवार से इन रूटों पर इलेक्ट्रिक बसों का परिचालन शुरू कर दिया जाएगा। अगली बड़ी खबर, बिहार में मौसम विभाग का ब्लू अलर्ट, पटना सहित जगह जगह बारिश, कई जगह वज्रपात की आशंका। जी हां, बिहार के साथ अब मानसून की एंट्री पूर्वी उत्तर प्रदेश में भी हो गई है। दक्षिण पश्चिम मानसून के कारण पटना सहित पूरे राज्य में जगह जगह बारिश हो रही है। ऐसी स्थिति अगले पाँच दिनों तक बनी रह सकती है। इसी बीच मौसम विभाग ने पूरे बिहार के लिए ब्लू अलर्ट जारी किया है। मतलब यह है कि तेज हवा के साथ 15 से 40 मिली तक बारिश हो सकती है। पूर्वी व पश्चिमी चंपारण, जमुई और बांका में वज्रपात की भी आशंका है। हाल ही में तूफान यास के आने से मानसून को काफी बल मिल रहा है। वातावरण में पहले से छाई नमी मानसून को आगे बढ़ाने में मददगार साबित हो रही है। अगली बड़ी खबर, बिहार से कोरोना की विदाई तय, पिछले 24 घंटे में मिले मात्र 324 नए मरीज, कुल आंकड़ा घटकर हुआ चार हजार सात सौ इकहत्तर। जी हाँ, बिहार से कोरोना की विदाई अब सुनिश्चित मानी जा रही है। स्वास्थ्य विभाग की ओर से जारी ताजा आंकड़े को देखें तो लगातार संक्रमित की संख्या में कमी दर्ज की जा रही है। नए केस की संख्या में दिनों दिन घटोतरी हो रही है। राज्य में पिछले 24 घंटे का विभाग की ओर से ताजा आंकड़े जारी किया गया है, जिसमें कोरोना के मात्र 324 नए मरीज मिले हैं। इसके साथ ही कुल एक्टिव केसों की संख्या घटकर चार हजार सात सौ इकहत्तर तक पहुंच गया है। स्वास्थ्य विभाग की ओर से जारी ताजा आंकड़े में सबसे चौंकाने वाली बात सामने आई है कि आए दिन नए संक्रमित मरीजों के मिलने के मामले में पटना टॉप पर रहता था, लेकिन अब मुजफ्फरपुर में सबसे ज्यादा बावन नए मरीज मिले हैं, जबकि दूसरे नंबर पर सारण में तीस नए मरीज और तीसरे नंबर पर पटना है। राजधानी में मात्र सत्ताईस मरीज मिले हैं। अगली बड़ी खबर, बिहार में आज आ जाएगी रूस की स्पुतनिक वैक्सीन, जानिए कीमत और रजिस्ट्रेशन का तरीका। जी हां, बिहार के लोगों को बुधवार से कोरोना की तीसरी वैक्सीन भी उपलब्ध हो जाने की उम्मीद है। अब तक भारत में निर्मित कोवैक्सीन और कोविशील्ड वैक्सीन के जरिए ही बिहार में सवा करोड़ लोगों को टीके की पहली या दूसरी डोज मिली है। अब रूसी कोरोना वैक्सीन स्पुतनिक वी की पचास हजार डोज मंगलवार की शाम तक पटना पहुंच जाएगी। यह वैक्सीन फ्री नहीं होगी और सरकारी टीकाकरण केंद्रों पर नहीं लगाई जाएगी। रूस की इस वैक्सीन को लेने के लिए निर्धारित शुल्क देना होगा और यह अनुमति प्राप्त निजी टीकाकरण केंद्रों पर उपलब्ध रहेगी। इस वैक्सीन के लिए भी रजिस्ट्रेशन और स्लॉट बुक करने का तरीका वही रहेगा जो कोविशील्ड या कोवैक्सीन के लिए है। आपको बता दें कि केसर वैक्सीन के संचालन मिकू कुमार ने बताया कि नौ सौ पंचानवे रुपये में यह निजी अस्पतालों को उपलब्ध कराई जाएगी। जानकारी के अनुसार डॉक्टर रेड्डी ने नामक दवा कंपनी ने इसका अधिकतम मूल्य ग्यारह सौ सत्ताईस रुपये निर्धारित किया है। बड़ी खबर, पटना से वैशाली तक बनेगा फोर लेन हाईवे, केंद्र सरकार से मिली मंजूरी, अब 30 मिनट में पूरी होगी 45 किलोमीटर की यात्रा। जी हां, बिहार की जनता को जल्द ही एक और सौगात मिलने वाली है। भारत माला परियोजना के तहत गंगा और गंडक नदी में बनने वाले फोर लेन हाईवे के लिए केंद्र सरकार ने इजाजत दे दी है। इस पुल के बनने के बाद अब पटना से वैशाली की 45 किलोमीटर की यात्रा मात्र 30 मिनट में पूरी हो जाएगी। केंद्र की तरफ से सोनपुर के अप्रोच रोड से वैशाली तक के लिए हाईवे बनाने के लिए अब भूमि अधिग्रहण के लिए अधिकारी की नियुक्ति करने की इजाजत मिल गई है। अगली बड़ी खबर, बिहार में थोड़ा सख्त थोड़ा नरम होगा अनलॉक टू। सोलह जून से स्टेडियम, पार्क, जिम खुल सकते हैं, दुकानों का हट सकता है रोटेशन प्लान, सीएम करेंगे ऐलान। जी हाँ, बिहार में 16 जून से अनलॉक टू की शुरुआत होगी। सूत्रों के अनुसार इस बार यह 15 दिनों का होगा। कुछ पाबंदियों को छोड़कर यह अनलॉक पिछले हफ्ते जैसा ही होगा।
अगले हफ्ते तक कुछ रियायतों को बढ़ाया जा सकता है, लेकिन बिहार सरकार अभी बहुत रिस्क लेने के मूड में नहीं है। आपको बता दें कि अनलॉक वन में दुकानें एक दिन के अंतराल पर सुबह छह बजे से शाम पाँच बजे तक खुल रही थी। अनलॉक दो में उसे रोज खोलने की अनुमति मिलेगी। पचास प्रतिशत क्षमता के साथ सभी सरकारी और प्राइवेट गाड़ियों के चलने का नियम भी जारी रहेगा। प्राइवेट और सरकारी ऑफिस में भी पचास प्रतिशत कर्मचारियों की उपस्थिति रहेगी। अनलॉक वन की तरह अनलॉक दो में भी शाम सात बजे से सुबह पाँच बजे तक रात्रि कर्फ्यू रहेगा। स्टेडियम, जिम, पार्क पर कुछ रियायतें दी जा सकती है। सभी स्कूल, कॉलेज, कोचिंग संस्थान, ट्रेनिंग एवं अन्य शैक्षणिक संस्थान बंद रहेंगे। सरकारी स्कूल, कॉलेजों में किसी तरह की परीक्षा नहीं होगी। सभी धार्मिक स्थल, सामाजिक, राजनीतिक, मनोरंजन, खेल कूद, शैक्षणिक, सांस्कृतिक व धार्मिक आयोजन समारोह पर प्रतिबंध जारी रहेगा। सार्वजनिक स्थलों पर किसी भी प्रकार के सरकारी एवं निजी आयोजन पर रोक जारी रहेगी। रेस्टोरेंट, होटल, ढाबे में से खाने के सामान की होम डिलीवरी, टेक होम सुविधा के साथ पच्चीस फीसदी बैठाकर खाने की छूट मिल सकती है। आवासीय होटल में रुके गेस्ट्स के लिए इन रूम डाइनिंग की सुविधा रहेगी। जरूरी सरकारी निजी सेवाओं में इनको छूट जारी रहेगी। इसके अलावा अनलॉक टू में शादी समारोह में भी छूट मिलेगी। अगली बड़ी खबर, बिहार में 27 से बच्चों को दी जाएगी पोलियो की खुराक। जी हां, बिहार में कोरोना संक्रमण की रोकथाम के साथ ही पल्स पोलियो की चुनौतियों से निपटने की तैयारी भी शुरू हो गई है। 27 जून से 1 जुलाई के बीच पूरे राज्य में बच्चों को पल्स पोलियो की खुराक दी जाएगी। स्वास्थ्य विभाग ने पल्स पोलियो के टीकाकरण को लेकर सभी स्तरों पर तैयारी शुरू करने का निर्देश दे दिए हैं। अगली बड़ी खबर, कोरोना के कम होते मामलों के बीच एएसआई का ऐलान, 16 जून से खुल जाएंगे सभी स्मारक और संग्रहालय। देश में कोरोना संक्रमण के मामलों में अब गिरावट दर्ज की जा रही है और स्थिति भी सुधरने लगी है। इसी को देखते हुए भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण ने कहा कि एएसआई यानी कि आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के तहत सभी केंद्रीय संरक्षित स्मारक स्थलों और संग्रहालय को 16 जून से फिर से खोल दिया जाएगा। कोरोना संक्रमण के बढ़ते मामलों के मद्देनजर भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग ने अपने सभी स्मारक को 15 जून तक के लिए बंद रखने का फैसला लिया था। हम की बड़ी खबर, इग्नू ने जुलाई सेशन के लिए रजिस्ट्रेशन प्रक्रिया की शुरू, ऐसे करें apply. Indira Gandhi national open university ने जुलाई सेशन के लिए ऑनलाइन दाखिले की प्रक्रिया कल यानी 11 जून 2021 से शुरू कर दी है। ऐसे में जो उम्मीदवार इग्नू द्वारा संचालित विभिन्न प्रोग्राम में दाखिल लेना चाहते हैं, वे इग्नू की आधिकारिक वेबसाइट www.ignou.ac.in पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि बिहार में अनलॉक टू के तहत जिम और पार्क को खोलनी चाहिए या नहीं, इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।